विदार्थियों नमस्कार आपके अपने यूटूब चैनल दहमन जी के क्लासेज में आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं BSTC अग्जाम से समंदित मैते पुन कुशन लेकर आई हूँ वीडियो में आपको बेश्टी से समंदित मैते पुन कुशन मिलेंगे इसलिए वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको फाइदा हो और वीडियो को अन्यों को भी सेर करना जिसे अन्यों को भी फाइदा मिले और वीडियो को लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर करें राजस्थान में दान चंद चोपड़ा की अवेली कहां इस्तित है? सुजान गड़ में नीती निर्देशक तत्व का उद्धश्य क्या है? लोक कल्यान अपने गोपुरम आकरती के लिए परशीद रंग नाथ मंदिर कहां इस्तित है? आनसर पुस्तकर में जोदपुर जिले में पुस्तक प्रकास पुस्तकाले की स्तापना किसने की? आनसर मान सिंग ने राज्य सरकान ने महिला निती कब गोशित की? आठ मार्च दो हज़ार को मुख्य मंतरी एकल नारी समान पैंसन योजना की पात्र हैं विद्वा परितेक्ता अतलाक सुदा में लाएं नेक्स्ट कुशन रास्तान में सुकन्य समर्दी योजना कब प्रारम की गई? आनसर चार फरवरी 2015 को रास्तान का पहला बोन बैंक राज्य की किस चिले में पन्ना प्रस्ताविताय कोट्टा में नेक्स्ट प्रधान मंत्री मातर वंदना योजना राज्य में कब लागू की गई? निसंबर 2017 में मुख्य मंत्री नी सुल्क दवाई योजना रास्तान में लागू की गई थी दो अक्टुमर 2011 को किस वर्ष है कारी सताबदी वर्ष दिवस के रूप में मनाया गया 2004 को बप्पा रावल पे नोर्मा कहा निर्मित की गई है उद्यवपूर में नेक्स्ट राज्य का पहला हेरिटेज होटल है आंसराजीत भवन जोदपूर अलवर में स्थित्मुसी महरानेक छत्री किस्ट ने बनवाई थी महराजा बक्तावर शिंग ने सेखावाटी बिग्रेड का मुखाले कहा है इस्थिता है जुन जुनु में नेक्स्ट जगत्सी रोमनी मंदिर कोन से जिलों में इस्थिता है उद्यवपूर जिले में राजस्तान की किस जिले में युद संग्राले की स्थापना अगस्त दो हजार पंद्रा में की गई जसलमेर जिले में राजस्तान की किस जिले में एक लिंग जी का मंदिर इस्थिता है उद्यवपूर जिले में सारकिन का दर्वाजा काने अगोड जल में रास्तान का कोन सा सहल राष्टी विरासत शहर विकास ज वर्दन योजना में सामिल किया या गया है इज शम cola सामिल दल दली है ब्रह्म पुतर के डेल्टा छेतर के वनों को किस नाम से पुकारा जाता है मानसुनी वन गेंडा सरक्षन प्रियोजना का प्रारम किस राज्य में किया गया है? आंसर असंद रास्तान में रावली प्रोट स्रंकला के विस्तार की क्या दिसा है? दक्षिन पस्चिम से उत्तर पुरू है हमारा नेक्स्ट कुशन है एक खंबा महल के नाम से परशित प्रहरी मिनार का निर्मान किस ने करवाया? आंसर महराजा अजीत सिंग ने दे कुण की छत्रिया किन की याद में निर्मित करवाई गई थी? विक्का नेर के राजाओं की नेक्स्ट कर्षन विलास महल कहां इस्तित है? उद्देपुर में पांडू पोल कहां पर इस्तित है? अलवर के पास हमारा नेक्स्ट कुशन होगा 31 नमबर शेहलियों की बाड़ी कहां इस्तित है? उद्देपुर में चांद बाड़ी किस जिले में इस्तित है? दोश्रा में नमबर तेटिस काठ का रेन बसेरा महल राजस्तान के किस जिले में इस्तित है जालावाड में है बाड़ोले की छत्री किस सासक ने बनवाई थी महारणा अमर शिंग में किराडू का सोमेशवर मंदिर किस शेलिका है गुर्जर पतिहार शेलिका है सिरोई छेतर की पाड़ियों को इस्तानी बासा में क्या कहा जाता है बाकर कहा जाता है नेक्स्ट गागरोन किला किस नदी के किनारे इस्तित है आहू वै काली सिंध नदीयों के किनारे है बुगट बेटली दुरक कहा इस्तित है तारागड अजमीर नेक्स्ट कुशन जालरा पाटन में नव लखा दुरक की नीम किसने रखी थी परत्वी शिंग ने करनल जेम्स टोड ने राजपुतो की उद्पती किन से बताई है विद्यसी सक्सीथियन जातियों से बताई है बारती एतियासमी किस अवद्दी को राजपुत अवद्धी कहा जाता है साथवी से बारवी सदी के अवद्धी किस के समय में हैंशांग इवान चांग राजस्थान आया था हर्शबर्दन के समय में जोदपूर के निकटोश्या में इस्तित मंदिर शुमे किस राजवन्स की देन है परतिहार मिहर बोज किस वन्स का सासकता गुर्जर परतिहार का हमारा नेक्स्ट कुशन होगा 45 नंबर अमर्ता देवी मरग वन इस्तित है खेजडली गाम जोदपूर में मांसी वाकल और सोम नदिया किस वन्स जीओ ब्यारण से गुजरती है फुलवारी की नाल से गुजरती है और हमारा नेक्स्ट कुशन होगा 47 रखत कांकर डांग और रूद यह सभी है वनों के सरक्षन से समंदित राजस्तान के किस जीले में नेशनल वूड फोनसिल पारक इस्तित है जसल मेर और नेक्स्ट कुशन है सिता माता ब्यारण किस जीले में इस्तित है परताब गड़ उडन गिलहरी के लिए राजस्तान का कौन सा ब्यारण परशिद है सिता माता ब्यारण परशिद है संकट ग्रस्ट पादबो के नाम सुचिबत किये गए हैं लाल आंकडो की पुस्तिका में रेड डाटा बुक में सांगवन रोपने तु सबसी उप्युक्त जिले हैं बाश्वाडव देपूर राजस्वय बोर्ड का मुख्याले कहां है अजमेर में शारदूल खेल विड़ाले कहस्तित है विकानेल मेंी स्तित नेक्स्ट किसन करता रेक्टर स्केल पर निमिल لिखत में क्या आपते हैं राजस्तान में राज्य म onu अधिकार आयू का गठन किया गया दो हज्जार में थोता मढदिप ऑस्टरेला है हमारा नेक्स्ट किसन कि अंग वहारतिय मुलकी पर्तं मैलां कं रों त्रया कोण की कल्पना चावला राजस्तान में लोक सबाकी सिटे कितनी है डार्शतान में 25 रजस्तान में परमाणू गर किस में चिट्टोडगड में राजस्तान मोलाना अबूल-कलाम अरवी-फार्शिसोद सहिंस्तान कहां है सौंक में राजस्तान गी सिष्टान कि le spin पर शोमेश्वर मंदिर इस्तित कि रडूबार्ड मेर में राजस्तान में जांगीर के महल का इस्तित हैं तुस्कर मी नें दे निर्वान का परमुक के अंदर है तौंग राजस्तान का सरवाधि अदर जिला है झरलावाल नेक्स्ट Norwegian कौन साइस्तान राजस्तान के तिर्थ somewhat के नाम निर्मान उदोग कहा है धोलपूर में बरतपूर के सेंस्तापक कौन थे राजा सूरज मलजाट बरतपूर के सेंस्तापक थे नेक्स्ट राजस्तान प्रेटन विकास निगम का मुखाले कहा है जेबपूर में राजस्तान के सबसे प्राचिन संगठित उदोग है सूती वस्त पाली जिले में इस्तित है ग्रेनेट शिटी के रूप मी कौन से जिले को जाना जाता है जा लोर को जाना जाता है नेक्स्ट क्विशन होगा 84 खंबो की छत्री कहां इस्तित है बुंदी जिले में इस्तित है आमेर किला कहां इस्तित है जेपुर में इस्तित है नेक्स्ट क्विशन होगा राजस्तान की किस सहर को संसिटी कहा जाता है जोदपूर को कहा जाता है कितोड़ गड़ इस्तित विजय स्थम की निर्माता कौन है राणा कुम्ब है नेक्स्ट जसल मेर की पटों के अवेली क्यू परसीद है पत्तर की जालियों की कई कटाई के कार्ण हवेलियां परसीद है राजस्तान की वस्तर नगरी के दाम से विख्यात है धीलवाडा जिल्ल कौन सा नगर राजस्तान का कानपूर कहलाता है कोटा निहाल टावर कहां इस्तित है धोलपूर में इस्तित है और हमारा नेक्स्ट क्विशन होगा बिसलपूर किस जिल्ले में इस्तित है बिसलपूर टोंक में इस्तित है मतस से राजिक राज़दानी कौन सी थी अलवर थी सरगा सुली कहां इस्तित है सरगा सुली जेपुर में इस्तित है किसको जल मेलोगी नगरी कहा जाता है डीक को जल मेलोगी नगरी कहा जाता है नेक्स्ट फिशन होगा थार पारकर परजाती कहां पाई जाती है राजस्तान के सीमावर्ती छेत्रों पाजाती है गनेजी का मंदीर पर्षिद मंदीर की जिले में इस्तित है स्वाई माध्धोपुर में नेक्ष्ट रणकपुर के जैन मंदीर में कितने खंबे हैं 1444 खंबे हैं परशिद के लादेवी मंदिर किस जिले में इस्तित है करोली में इस्तित है त्रीपूर सुंद्री का मंदिर किस जिले में है बार्श्वाडा में रेगिस्तान का जल मल किसे कहा जाता है बटाडू का कुआ बाड मेर अढ़ाई दिन का जोपड़ा कहां पर इस्तित है अजमेर जेपूर शहर की योजना किस वास्तुकार ने बनाई थी विद्याधर भट्टाचारिये चोकला मगरा पुंगल किस पसु के परकार है भेड राजस्थान में पोमचा कहते हैं महिलाओं की ओडनी को next सोम्थी संसकर्ती का संबन किस से है vika नियर्षे लोहागड़ दुरक के नाम से कौन सा किला जाना जाता है भरत्पूर दुर्ग करवा चोत का वर्थ स्वागिन इस्त्रियां किस तिति को करती है कार्ति कर्षन चतुर्ति को रूठी रानी का महल राजस्तान के किस दूर्ग में इस्तित है मांडल गर्ड दूर्ग में ग्यारवी सदी का परशिद सास बहु का मंदिर है उदेपूर में गराशियों दुआरा किया जाने वाला नर्ते है वालर बीबी जरीना का मक्बरा कहां इस्तित्थ है, दोलपूर साथ सहिलियों का मंदीर किस मंदीर को कहते हैं, पदम नाब जैन मंदीर को कहते हैं नेक्स्ट परशन महरणा परताब की मर्थू कहां हुई थी, चामंड में मारवाड के रा ठोडवन्स का संस्तापक था राव सीवा Next question मारवाड का परताब किसे कहा जाता है राव चंदर्शेन Thank you